बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ अचारी मैकरोनीज़ की रेसिपी, जो कि बहुत ही डिलीशियस बनती है और इसके इंग्रेडिएंट्स भी बहुत ही सिंपल हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होगी कैप्सिकम 250 ग्राम्स, यानी शिमला मिर्च चाहिए होगी, उसे हम चॉप कर लेंगे। और मटर वो भी हम 250 ग्राम्स लेंगे। कैबेज 200 ग्राम्स, कैरेट गाजर 250 ग्राम्स लेंगे। उनको हम अच्छे से चॉप कर लेंगे। एक पैक हमें चाहिए होगा अचारी मैक्रोनीज़ का। और इस तरह से हम लेंगे four tablespoon cooking oil और इसको सबसे पहले गाजर को हल्का सा फ्राई करेंगे। बहुत देर तक फ्राई नहीं करेंगे, जस्ट हमें एक मिनट तक इसे फ्राई करना है। और एक मिनट तक फ्राई करने के बाद हम थोड़ी देर के लिए इसे कवर कर देंगे। कवर करने के बाद हम थर्टी सेकेंड में ही नेक्स्ट इंग्रेडिएंट कैबेज ऐड कर देंगे और इसको भी तकरीबन हम सिर्फ एक मिनट के लिए कुक करेंगे। और आपका फ्लेम यहाँ पर बहुत ही लो नहीं होना चाहिए, बहुत ही हाई नहीं होना चाहिए, मीडियम फ्लेम पे हम इसे कुक करेंगे। और इसके बाद थर्ड इंग्रेडिएंट ऐड कर रहे हैं कैप्सिकम, जिसे हमने इस तरह से चॉप कर लिया है। और इस तरह से हम इसको मज़ीद थर्टी सेकेंड्स के लिए, जस्ट थर्टी सेकेंड्स के लिए इसको कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पे। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी लुक आ रही है इसकी। अब अचारी मैक्रोनीज़ के अंदर ही उसका मसाला गिवन होता है, दिया होता है इस तरह से ही साथ। और ये हम इसमें अब ऐड करेंगे। अब ये देखिए हमारी सब्जियां जो हैं बहुत ही अच्छे से टेंडर हो चुकी हैं थोड़ी सी। हमने बहुत ज़्यादा इसको सॉफ्ट नहीं करना, थोड़ी देर के लिए इसे कवर करेंगे थर्टी सेकेंड्स के लिए। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे मसाला।
मसाला भी हम एट अ टाइम सारा इसमें ऐड नहीं कर देंगे, पहले हम सिर्फ इसमें एक चम्मच ऐड करेंगे, उसे अच्छे से मिक्स करके और इसे कवर कर देंगे। फिर ये मैक्रोनीज़ को और मटर को हमने एक साथ में बॉईल कर लिया था। मैक्रोनीज़ को पाँच से सात मिनट तक आप इसे बॉईल करेंगे और इसके बाद इस तरह से आप स्टेनर में निकाल के रख देंगे और इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे ताकि ये चिपके नहीं। तो अब हम इसमें वो ऐड कर रहे हैं। अब इसमें ऐड करके हम दोबारा जो हमारा मसाला बचा हुआ था वो ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स करके इसे मज़ीद एक मिनट तक कुक करेंगे।
आप देख सकते हैं यहाँ पे मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है और यहाँ पे आपने फ्लेम थोड़ा लो कर देना है। तकरीबन एक मिनट मज़ीद कुक करने के बाद इसमें हम लास्ट इंग्रेडिएंट ऐड करने जा रहे हैं, वो है chilli garlic sauce. Chilli garlic sauce अगर आपको नहीं पसंद तो आप टोमेटो केचप भी ऐड कर सकते हैं, आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है, जो भी आपको सॉस पसंद हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसमें चिली गार्लिक सॉस ऐड कर रही हूँ और सॉस ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब हमारे मैक्रोनीज बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं। हम इसे डिश आउट करते हैं और इन्जॉय करते हैं। ये देखिए व्यूअर्स, मैंने इसे डिश आउट कर लिया है। आप इसे कभी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी फ़ीडबैक देना मत भूलिएगा। I hope कि आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। अभी मैं इसको थोड़ा टेस्ट करूँगी और आपको बताऊँगी। बहुत ही यम्मी इसका टेस्ट है और बहुत ही डिलीशियस है। आप लोग इसको घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी फ़ीडबैक देना मत भूलिएगा। ये थी हमारी आज की रेसिपी और मिलते हैं कल किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।